हलो फ्रेंड्स वेलकम टो आई चैनल मल्टी रोज लाइफ दोस्तों आरे हम आपको बताएंगे मूग की दुरगन को दूर करने के असान और घरेलू उपाईल साथियों हम इस चैनल में आपके लिए आयुरवेदिक और घरेलू उपाईल लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिजर्च और एक्सपेर्ट्स की राय से होते हैं ताकि आप हमेशा स्वास्त और खुशहार रहें यदि आप चाते हैं कि हेल्से لेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें तो आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सभी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें साथ ये मूँ की दुर्गन एक ऐसी समस्या है जिसके कारण केई बार लोगों को शर्मिन्दा होना परता है जिस व्यक्ति या महिला के मूँ से बद्वू आती है अकसर लोग उनसे दोर भागते हैं कि बीट पीछे उनका मजाब प्राते हैं उनके साथ रहना पसंद नहीं करते हैं दोस्तो मूँ से आने वारी दुर्गन की समस्या अगर लंबे समय तक चले तो इसे चिकित्सिक बाशा में हैलिटॉसिस यानि सांसों की बद्वू आना कहा जाता है यह आपके लिए शर्मना की स्थिति पैदा करती है और यह आपके लिए एक चिंता का विश्य है दोस्तो यह स्थिति महिलाओं और पूरुचों दोनों को ही किसी भी आईयों में कभी भी हो सकती है दोस्तो आप कितने ही अच्छे व्यक्ति क्यों नहों लेकिन अगर आपके मुझे बाचीत के दोरान बद्वू आती है तो अगला व्यक्ति आपसे दूरी बनायाकता है दोस्तो मुझे दुर्गन की समस्या सिर्फ यहीं तक्सीमत नहीं है बनकि इससे मुझे जुड़ी अन्य समस्या भी पुत्पन होने रहती है जिससे दातों में कीड़े लगना, मसूडों का फूलना, पाईरिया और दातों का कमजोर होना आती है दोस्तो ऐसे कुछ गरीड मुपाये हैं जिससे आप इन समस्याओं से असानी से चुटकारा पासकते हैं लेकिन इससे चुटकारा पाने से पहले यह जान ले कि आखिर मुझे बद्बू आती क्यों है दोस्तो इसका पहला कारण है खाने पीने के बाद मुझा ना धोना या कुला ना करना मुझे जोड़ी बीमारी मुझे में दुरिगन का कारण होती है पाचन तंत्र में गढ़बडी अपच पैदा करती है इसके कारण भी आपके मुझे बद्बू आ सकती है आतों में पचा खाना सड़ना, बैक्टिरिया का जमना, कैविटी, शुगर, लीवर में समस्या, फाइरिया, मसूरों में सूर्जन, हादी यह सब आपके दातों की समस्या हैं और इनके कारण मूँ से तुरुगन आ सकती है मूँ की बद्बू से बचने में ग्रीन टी पीने से भी फाइदा मिलता है ग्रीन टी से मूँ की बिमारिया होने का खत्रा कम हो जाता है साथ ही यह आपकी बॉड़ी को डिटॉक्सिपाई भी करती है गेहूं के जुआरे के रस का सेवन करने से मूँ साफ होता है और पाइरिया की इलाज में भी ये उपाय दवा का काम करती है दोस्तों मूँ में एक लॉंग रखकर चूसने पर भी दुरगंद अपने आप बंद होती है और दातों के दर्थ भी तूर होता है दोस्तों तुलसी और जामुन के पत्ते की प्रियोग से सांस की बद्वु खतम कर सकते हैं तीन से चार तुलसी के पत्ते और चार से पाज चुटे जामुन के हरे पत्ते चभाने से मूँ की दुरगंद दूर होती है दोस्तो सबसे सिंपल गरम पानी में नमग चाल कर कुला करने से ही मूँ की दुरुगंध हतम होती है दोस्तो पाचें क्रिया के खराब होने के कारण मूँ से दुरुगंधाती है तो भोलियर करने के बाद दोने समय आदा चमच, सौप चमच इससे मूँ की बदबूर होती है और बैठी होई हवाज भी खुल जाती है इलाइची और पुदीने का पान बना कर खाने से सांस की बदबू आना पन होती है दोस्तों दो छोटे इलाइची और थोड़ी सी मुलेठी लेकर चबाने से भी मूँ की बद्बू का इलाज किया जाते सारे तो दोस्तों यह हमने आपको बताए मूँ की बद्बू दूर करने के बेहद ही असान और धरे डूपा है हमें उमीर है हमारे दोड़ा दी गई है जानकारी आपके लिए लग दायक होगी ऐसी ही जानकारिया हम आपके लिए आगे भी लखते रहेंगे बाए टेक केर बी हैपी धन्यवाद